ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव मित्रों, आज मैं शिव का बहुत ही शक्तिशाली वह मंत्र लेकर आया हूँ, जिसके जाप करने मात्र से आपके शरीर के सभी तरह के कष्ट, वो कितनी ही पुरानी कोई ना बीमारी हो, रोग हो, दोष हो, या कोई भी तकलीफ़ हो, या ऊपरी चक्कर हो, वो सब खत्म हो जाते हैं और आपका शरीर पूरी तरह स्वस्थ और निरोगी हो जाता है। तो दोस्तों, वो मंत्र है ओम होम जोम सह। मंत्र को कैसे करना है, किस विधि से करना है, पूरा मैं बताऊंगा। आप ध्यान से इस मंत्र को नोट कर लीजिए, कॉपी पेन कलम लेकर। दोस्तों, मैं आप लोगों के लिए बहुत ही सुंदर सुंदर शिव महापुराण से रिलेटेड, शिव जी से रिलेटेड और ऐसे मंत्र जिससे आपके जीवन में आपके दुख तकलीफ़ों को दूर कर करें, वो लाता रहता हूँ। तो दोस्तों, आपसे हाथ जोड़कर विनम्र निवेदन है, इस वीडियो को सभी तक पहुँचाए, इससे आपको बहुत बड़ा पुण्य मिलेगा और आप अति शीघ्र स्वस्थ होंगे, क्योंकि इस मंत्र का जाप जब कोई दूसरा करेगा तो उसके जीवन में जो लाभ होगा उससे आपको दुआ मिलेंगे और आप पूरी तरह स्वस्थ और निरोगी शीघ्र अति शीघ्र होंगे और आपको पुण्य मिलेगा। आप बहुत भाग्यशाली हैं अगर इस वीडियो को देख रहे हैं, क्योंकि शिव का अंश भी आपको प्राप्त हो रहा है थोड़ा सा भी, तो आप पर शिव की कृपा होने वाली है। तो दोस्तों, पहला आप इसको सुनिए कि क्या है इसकी महत्ता। मंत्र का मानसिक जाप करना है। चंद्रमा को शिव के शीश का अलंकार कहा गया है और जो शिव को शीतलता प्रदान करने वाला हो, विचार कीजिए कि जो आपको कितनी शीतलता प्रदान करेगा। इसके साथ ही आप इस ध्यान को विभिन्न चक्रों पर भी कीजिए। ये आपके हर चक्र को अद्भुत ताजगी से भर देगा और आप सबका कल्याण होने लग जाएगा। हाँ मित्रों, अब आपको मैं बता रहा हूँ कि इसको कैसे करना है। जैसे आप जब सुबह स्नान करके नहाकर पूजा स्थल में बैठते हैं तो आप इसको 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट पूजा के बाद या पूजा के पहले आप इसको कर सकते हैं। और एक बार याद होने के बाद आप मन ही मन मानसिक रूप से इसको आवाज़ नहीं निकालना है, मन ही मन इसको जपना है। बहुत ही दोस्तों इस फायदेमंद होगा। और आप किस जब सातों चक्र आपके शरीर में सात चक्र होते हैं, वो सातों चक्र जब शुद्ध हो जाएंगे तो आपके शरीर की हर तरह की बीमारियां स्वतः ही ठीक हो जाती हैं। तो आप इस मंत्र को ज़रूर कीजिए। और आप अगर इस मंत्र का जाप करते हैं तो सबसे पहली बात, आप किसी भी माँ बहन को के साथ गलत मत कीजिए, बुरी नज़र से मत देखिए, उसके साथ छल कपट धोखा मत दीजिए। अगर आप झूठ बोलकर उसके साथ रिलेशन में हैं तो आप पर बहुत ज़्यादा शिव क्रोधित होते हैं, इस खासकर इस चीज़ से। तो आप झूठ बोलकर कभी भी पर स्त्री गमन मत करिए। और आपको कैसा भी मांस मदिरा और नॉनवेज ये सब नहीं प्रयोग करना है, सेवन नहीं करना है। अब दोस्तों, ये जो मंत्र है एक बहुत ज़बरदस्त मंत्र है, इसका भी आप एक माला कर सकते हैं। गौरी ओम नमः शिवाय गौरी पति काम रूप दायक मेरे शरीर को भी रति समान करें, फालतू दाग दूर करें, गौरी के समान सुंदर बने, जो ना करे तो सती गौरी की दुहाई। ये दोस्तों मंत्र है। ये मंत्र आपके शरीर का, अगर आपके शरीर में कोई दाग धब्बे, सोरियासिस, एक्जिमा, विटिलिगो, विटिलिगो, ल्यूकोडर्मा या सफ़ेद दाग हो गया, ये प्रचंड मंत्र है महादेव को रिझाने का। महादेव इस मंत्र से विवश हो जाते हैं आपको ठीक करने के लिए। लेकिन इस मंत्र को करने के लिए आपको मैंने जो चीज़ें अभी बताई हैं उन चीज़ों को विशेष ध्यान देना है कि आपको एक अच्छा इंसान बनना है, लोगों की मदद करना है, आपके मुख से किसी के लिए गलत ना निकले, किसी के प्रति बुरा ना करें, किसी का पैसा रुपया मत खाइए, किसी को भी मतलब आपको एक अच्छा इंसान बनना है, आपको गलत नहीं करना है। आप किसी भी माँ बहन बेटी को बुरी नज़र से मत देखिए। अगर ये सब आप करेंगे, आपको मांस मदिरा और शराब इन सब चीज़ों का सेवन बिल्कुल बंद करें, तो आपको दोस्तों ज़रूर हंड्रेड परसेंट आपको आपके शरीर में जो सफ़ेद दाग या विटिलिगो, ल्यूकोडर्मा या चर्म रोग, ये सब समस्याएं हो गई हैं वो बिल्कुल ठीक होंगी। तो दोस्तों इस मंत्र को करने के लिए ये सारे आपको परहेज जो हैं हमने बताए हैं वो करने ही करने होंगे। दोस्तों दोनों बहुत अचूक मंत्र हैं, आप इसको आजमाइए और इस वीडियो को जितना हो सकता है अपने प्रियजनों तक जरूर शेयर कीजिए और चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। हम मिलते हैं आपसे ऐसे ही अगले वीडियो में।